हैलो बच्चों, कैसे हो? बढ़िया? आप बढ़िया तो मैं भी बढ़िया। तो देखो बच्चों, आज हमें क्या पढ़ाई करनी है। आज है हमारे पास क्लास ट्वेल्थ का केमिस्ट्री का mcq सीरीज का लेक्चर नंबर नाइन। तो ये mcq सीरीज है बोर्ड एग्जाम के लिए, क्लास ट्वेल्थ के बोर्ड एग्जाम के लिए, और इसका आज लेक्चर नंबर नाइन है। ये सारे लेक्चर वन शॉट लेक्चर हैं, एक ही लेक्चर में पूरे चैप्टर के इम्पॉर्टेंट और प्रीवियस ईयर के mcq जितने भी bahuviklpiy प्रश्न हैं उन्हें सबको एक साथ हम डिस्कस कर रहे हैं चैप्टर वाइज। तो आज हमारे पास चैप्टर नंबर नाइन है, तो इसलिए ये mcq सीरीज का लेक्चर नंबर नाइन है। और हमारे नौवें चैप्टर या नौवें यूनिट का नाम है एमीन्स। एमीन्स को हम कह सकते हैं नाइट्रोजन युक्त कार्बनिक यौगिक। तो चाहे आप एमीन कहो या नाइट्रोजन युक्त कार्बनिक यौगिक कहो, दोनों बातों का एक ही मतलब है, ठीक है। आपको सबको पता है कि जो mcq सीरीज है वो बोर्ड एग्जाम के लिए super duper most important series है, और इसमें से हर एक लेक्चर में जितने भी क्वेश्चन आपको कराए जा रहे हैं, हर एक लेक्चर में से दो या तीन क्वेश्चन आपको एग्जाम में मिलेंगे, चाहे वो bahuviklpiy के रूप में मिले, चाहे अति लघु उत्तरीय प्रश्न के रूप में मिले, चाहे कैसे प्राप्त करो, कैसे प्राप्त करोगे, अभिक्रिया पूर्ण करो, नेम रिएक्शन, किसी भी फॉर्म में आपको मिले, पर हर एक लेक्चर में mcq सीरीज के एक या दो क्वेश्चन आपको, दो या तीन क्वेश्चन आपको एग्जाम में जरूर मिलेंगे, ठीक है, हर एक लेक्चर में से। तो देखते हैं आज का हमारा सबसे पहला क्वेश्चन क्या है। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, एमीन वाले चैप्टर का पहला क्वेश्चन हम सॉल्व करने जा रहे हैं, और आप देख लेना जितने भी क्वेश्चन मैं आज आपको कराऊँगा उन सारे क्वेश्चन में कितने क्वेश्चन आपके सही हुए हैं। जिन बच्चों ने इस चैप्टर को पूरा पढ़ रखा है उनके लिए ये बहुत इंपॉर्टेंट है। रिवीजन के लिहाज से mcq सीरीज बहुत इंपॉर्टेंट है। वन शॉट क्वेश्चन सीरीज भी रिवीजन के हिसाब से बहुत इंपॉर्टेंट है, वन शॉट क्वेश्चन सीरीज जो इससे पहले हमने कराई थी। देखो बेटे, यहाँ है सी एस थ्री का whole thrice C single bond N H two है एक, primary amine, secondary amine, tertiary amine और इनमें से कोई नहीं। सी एस थ्री का होल थ्राइस सी, देखो आपको ध्यान रखना है कि यहाँ भी सी एस थ्री है और यहाँ भी सी एस थ्री है और यहाँ भी सी एस थ्री है, और एक कार्बन के साथ ये तीनों सी एस थ्री जुड़े हुए हैं और यहाँ जुड़ा हुआ है एन एच टू। तो आपको इस चीज़ का पता होना चाहिए कि ये पूरा का पूरा एक एल्काइल ग्रुप है। क्या है? एल्काइल ग्रुप। तो ये वास्तविकता में आर एन एच टू है। आर एन एच टू होता है प्राइमरी एमीन। यदि हमारे पास दो एल्काइल ग्रुप होते और उनके साथ जुड़ा हुआ होता है एन एच, जिसे आप आर टू एन एच भी कह सकते हो, तो ये होता है सेकेंडरी अमीन। और यदि तीन एल्काइल ग्रुप होते, तीन एल्काइल ग्रुप।
और उनके साथ जुड़ा हुआ होता एक नाइट्रोजन एटम, तो इसे कहते हैं टर्सरी अमीन। तो ये प्राइमरी अमीन है, ये सेकेंडरी अमीन है और ये है टर्सरी अमीन। बच्चे इसमें कंफ्यूज इसलिए हो जाते हैं कि एन एच टू ग्रुप जिस कार्बन से जुड़ा हुआ है वो एक टर्सरी कार्बन है, तो आपका जो एन एच टू ग्रुप जिस कार्बन से जुड़ा हुआ है उससे कोई मतलब हमें नहीं है, क्योंकि हम यहाँ अल्कोहल के बारे में बात नहीं कर रहे हैं, हम बात कर रहे हैं एमीन के बारे में। हमें पता होना चाहिए R N H two primary amine होता है, are to N H secondary और आर थ्री एन होता है टर्सरी अमीन। तो हमारे पास ये आर एन एच टू है, देखो क्या है एन एच टू, तो ये एक प्राथमिक अमीन है, तो इसका सही उत्तर क्या होगा, ए। सही उत्तर इसका ए है, ठीक है। नेक्स्ट, अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सेकंड। दूसरे क्वेश्चन में कहा गया है आबंध कोण का बढ़ता हुआ सही क्रम है। आबंध कोण का बढ़ता हुआ सही क्रम कौन सा है? देखो हमारे पास जो बॉन्ड एंगल होता है ना, एमीन का जो बॉन्ड एंगल होता है, आबंध कोण कह दो या बॉन्ड एंगल कह दो, एमीन में जो बॉन्ड एंगल होता है ना वो अनुक्रमानुपाती होता है नंबर ऑफ एल्काइल ग्रुप्स के, नंबर ऑफ आर. आर का मतलब क्या होता है, एल्काइल ग्रुप। किसी भी एमीन में जितने ज़्यादा एल्काइल ग्रुप होते हैं आपको समझ जाना चाहिए उस एमीन का बॉन्ड एंगल क्या होता है, उतना ही बड़ा। तो एमीन देखो, इसे देखो, यहाँ एन एच थ्री है, इसमें एक एल्काइल ग्रुप है यानी बॉन्ड एंगल बड़ा होगा एन एच थ्री से आर एन एच टू का। इसमें दो एल्काइल ग्रुप हैं तो बॉन्ड एंगल और भी ज़्यादा बड़ा हो जाएगा, और इसमें तीन एल्काइल ग्रुप हैं तो बॉन्ड एंगल और भी ज़्यादा बड़ा हो जाएगा। तो हमारा सही उत्तर क्या है, बी। बी हमारा सही उत्तर है, क्योंकि एल्काइल ग्रुप जितने ज़्यादा होंगे, यहाँ आर का मतलब तो आप समझ रहे हैं, आर का मतलब क्या है, एल्काइल ग्रुप। जितने ज़्यादा एल्काइल ग्रुप होंगे बॉन्ड एंगल उतना ही ज़्यादा बड़ा होगा, ठीक है। ये चीज़ ध्यान रखनी है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, बहुत आता है एग्जाम में, कई बार पूछा गया है। तीसरा क्वेश्चन, कौन सी एमीन मध्यावयवता दर्शाते हैं? आपको पता है मध्यावयवता दिखाने वाले वे ग्रुप होते हैं जिनके दोनों तरफ कार्बन एटम की श्रृंखलाएं उपस्थित हों, यानी कोई ऐसा ग्रुप जिसके दोनों तरफ कार्बन एटम वाली श्रृंखला जुड़ी हुई हो। अब यदि हम आर एन एच टू की बात करें तो आर एन एच टू में तो जो हमारा मुख्य क्रियात्मक समूह होता है वो साइड में जुड़ा होता है, कार्बन परमाणुओं के बीच में तो जुड़ा नहीं हुआ होता, इसलिए प्राइमरी एमीन तो मध्यावयवता दिखाई नहीं सकते। अब यदि हम बात करें सेकेंडरी एमीन की, जिसे हम ऐसे लिखते हैं आर आर एन एच से, तो सेकेंडरी एमीन को चाहे तो आप ऐसे लिख लो, चाहे तो आप लिख सकते हो आर एन एच आर। इसे देखो ध्यान से, इसमें आपको बताया जो मुख्य क्रियात्मक समूह है वो कार्बन परमाणुओं की श्रृंखलाओं के बीच में है, और ऐसा ग्रुप ही होता है जो मध्यावयवता दिखा सकता है, जो बीच में एडजस्ट होता हो कार्बन परमाणु की श्रृंखला के। पर यदि हम टर्सरी एमीन की बात करें, टर्सरी एमीन होता है आर थ्री एन, जिसे आप ऐसे भी लिख सकते हो आर एन आर और आर, ये तीनों एल्काइल ग्रुप एक जैसे भी हो सकते हैं, अलग-अलग तरह के भी। तो यहाँ जो क्रियात्मक समूह है वो किसी एक श्रृंखला के बीच में नहीं है, उसके एक तीन तरफ श्रृंखलाएं हैं, इधर भी है, इधर भी, इधर भी। तो इससे तो उम्मीद करो ना, और ना ही इससे उम्मीद करो प्राइमरी अमीन से। सिर्फ सेकेंडरी अमीन ही ऐसी होती है जिसमें जो एमिनो ग्रुप होता है वो कार्बन परमाणु की श्रृंखला के बीच में अपने आप को व्यवस्थित रखता है, और ऐसे ग्रुप ही मध्यावयवता दिखाते हैं। तो हमारा सेकेंडरी अमीन देख लो क्या होगा, सेकेंडरी अमीन ये रहा सी, देखो ये भी सारा क्या है एल्काइल ग्रुप, और ये भी एल्काइल ग्रुप है, और यहाँ बीच में आ गया है ग्रुप एन एच। तो हमारा सही उत्तर सेकेंडरी अमीन वाला है। यहाँ एन एच टू है तो ये प्राइमरी अमीन है, ये भी प्राइमरी अमीन है, सेकेंडरी अमीन ऑप्शन सी है, और सेकेंडरी अमीन ही मध्यावयवता दिखा सकती है। ठीक है, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन देखते हैं। Question number fourth. Fourth question में कहा गया है R N C O plus two K O H को गर्म करा तो क्या बनेगा main product. R N C O, देखो आर एन सी ओ, ये आर एन सी ओ है, और इसे हमने किसके साथ गर्म करा, के ओ एच के साथ। तो के ओ एच के साथ जब आप गर्म करोगे इसे, के ओ एच के साथ जब गर्म करोगे, ये रिएक्शन मैंने आपको करा रखी है कई बार, देखो जब के ओ एच के साथ गर्म करोगे तो ये निकलेगा प्रोडक्ट। देखो क्या प्रोडक्ट निकला, के टू सी ओ कितने हैं, तीन, मतलब K two C O three, potassium carbonate side product, main product R N H two, main product आया R N H two, main product आया आर एन एच टू। तो यहाँ आर एन एच टू बनेगा। आर एन एच टू क्या है, ऑप्शन नंबर फर्स्ट, ये रहा आर एन एच टू। तो सही उत्तर हमारा क्या है, ए। ठीक है, चलो देखते हैं अगला question, next question number five, पांचवा क्वेश्चन। पांचवें क्वेश्चन में कहा गया है एमाइडो से एमीन बनाने में प्रयुक्त अभिकर्मक है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। एमाइड, एमाइड होता है R C O N H two, ये होता है एमाइड, जिसे हम एल्केनामाइड भी कहते हैं। और इससे हमें बनाना है क्या, एमीन। तो इससे एमीन बनाने के लिए आपको क्या चाहिए, हाफमैन ब्रोमेमाइड रिएक्शन सिखाई थी आपको, B R two plus K O H. यदि आप हाफमैन ब्रोमेमाइड रिएक्शन को पढ़ोगे, और आपने पढ़ भी ली होगी, तो एमाइड को जब बी आर टू और के ओ एच के साथ गर्म किया जाता है तो हमें क्या मिलता है, ये बीच का सी ओ ग्रुप गायब हो जाता है। ये कई बार मैंने आपको सिखाया, ये बन जाएगा मेन प्रोडक्ट आएगा आर एन एच टू, और इस रिएक्शन को हम कहते हैं हाफमैन ब्रोमेमाइड अभिक्रिया।
क्या कहते हैं? हाफमैन ब्रोमेमाइड अभिक्रिया। तो हमें कौन सा अभिकर्मक चाहिए? इसे आप एरो के ऊपर भी लिख सकते हो, B R two plus K O H. B R two और के ओ एच किसमें है? ऑप्शन ए में। ये रहा देखो, बी आर टू और के ओ एच। ध्यान रखना, इसे कहते हैं हाफमैन ब्रोमेमाइड अभिक्रिया। नेक्स्ट, जहाँ आपको लगता है कि स्क्रीनशॉट ले लेना चाहिए वहाँ स्क्रीनशॉट ले लेना आप जरूर। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर छः सॉल्व करो। ग्रिग्नार्ड अभिकर्मक की अभिक्रिया क्लोरोएमीन से कराने पर प्राप्त उत्पाद होगा। भाई ग्रिग्नार्ड अभिकर्मक है R M G X, chloroamine से रिएक्शन करानी तो हम लिख देते हैं R M G C L. ये ग्रिग्नार्ड है, इसकी रिएक्शन करानी है क्लोरोएमीन से, ठीक है। क्लोरोएमीन होता है सी एल एन एच टू। तो इसके साथ जब आप रिएक्शन कराओगे तो देखो क्या बनेगा, यहाँ से ये निकल जाएगा M G C L two. क्या निकला? M G C L two निकल जाएगा। मेन प्रोडक्ट आएगा R N H two. Main product आया R N H two. R N H two आपको पता है किसे कहते हैं? प्राइमरी अमीन को। और साथ में जो साइड प्रोडक्ट वो निकला, वो जो साइड प्रोडक्ट निकला है वो है मैग्नीशियम क्लोराइड M G C L two. तो आर एन एच टू होता है प्राइमरी अमीन, ये रहा प्राइमरी अमीन। तो छठे का सही उत्तर क्या है? ए, प्राथमिक अमीन बनेगा। नेक्स्ट, अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सेवन, ध्यान से देखना बिल्कुल, और लास्ट में मुझे बता देना कि वास्तविकता में आपको इनमें से कितने क्वेश्चन आते थे, और नहीं आते तो हर एक क्वेश्चन को ध्यान से समझते रहो बिल्कुल। देखो बेटे, सातवां क्वेश्चन, आर एन सी के ऊपर लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड का जब रिएक्शन करते हैं तो एक्स बनता है, एक प्रोडक्ट है एक्स। इस अभिक्रिया में उत्पाद एक्स क्या है? R N C alkyl isocyanide ऐसा होता है, एल्काइल आइसोसाइनाइड। एक तो होता है यहाँ डबल बॉन्ड और एक होता है कोऑर्डिनेट बॉन्ड। जब इसके ऊपर आप लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड का रिएक्शन कराओगे तो आपको पता है लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड एक अपचायक है, यानी एक रिड्यूसिंग एजेंट है। ये हमें नवजात हाइड्रोजन देगा, नेसेंट हाइड्रोजन, और ये नवजात हाइड्रोजन एक तो इस बॉन्ड को तोड़ देंगे, एक एच इधर और एक एच इधर, ठीक है। और एक कोऑर्डिनेट बॉन्ड जब भी टूटता है तो हाइड्रोजन एटम उधर जुड़ते हैं जो क्या है, ग्राही परमाणु है, ठीक है, कार्बन की तरफ। तीर का निशान इधर है ना, तो इधर जुड़ेंगे दोनों हाइड्रोजन। चार हाइड्रोजन में से दो तो ऐसे जुड़ गए और दो इस तरह। अब क्या बनेगा, R N H single bond C H three, R N H single bond C H three. अब देखो आप इसे कह सकते हो कि सर ये एन एच आया है, R N H R, secondary amine बना। क्या बना? सेकेंडरी अमीन। देखो ये रहा उत्तर, ये B R N H C S three. क्या बना? R N H C S three. Next अगला क्वेश्चन देखते हैं।
क्वेश्चन नंबर एट, आठवां क्वेश्चन, ध्यान से देखना। आठवें क्वेश्चन में कहा गया है फॉर्मल्डिहाइड व अमोनियम क्लोराइड के मिश्रण की अभिक्रिया किसी क्षार के साथ कराने पर प्राप्त उत्पाद होगा। इस रिएक्शन को थोड़ा ध्यान से समझ लेना। फॉर्मल्डिहाइड और अमोनियम क्लोराइड, अमोनियम क्लोराइड होता है एन एच फोर सी एल, ये अमोनियम क्लोराइड है एन एच फोर सी एल, और इसकी रिएक्शन हमें करानी है फॉर्मल्डिहाइड से, एच सी एच ओ। इसके दो अणु ले लेता हूँ, एच सी एच ओ। जब आप इसका रिएक्शन कराओगे ना तो यहाँ से निकलेगा H C double O H, ये निकलेगा formic acid, H C double O H, यहाँ लिख देता हूँ H C double O H, formic acid तो बनेगा ही, साथ में देखो और क्या बनेगा, और बनेगा ये क्या है सी एच एच, एक एच यहाँ से C S three N H three C L, ये बनेगा C S three N H three, positive charge इसके ऊपर लगाना पड़ेगा और सी एल के ऊपर नेगेटिव, ठीक है। इन्होंने कहा है फॉर्मल्डिहाइड व अमोनियम क्लोराइड का तो करा दिया रिएक्शन, के मिश्रण की अभिक्रिया किसी क्षार के साथ। अब ये जो हमें उत्पाद मिला है योगात्मक प्रोडक्ट, इसकी एन ए ओ एच या के ओ एच के साथ रिएक्शन कराओ, C S three N S three positive और सी एल नेगेटिव की, C S three N S three positive और सी एल नेगेटिव, ये पूरा एक योगात्मक उत्पाद है। इसका रिएक्शन आपको या तो एन ए ओ एच के साथ करा दो या तो करा दो के ओ एच के साथ। जब इसके साथ रिएक्शन कराओगे ना तो एक तो ये निकलेगा एन ए सी एल, क्या निकला एन ए सी एल, और यहाँ से एक एच और यहाँ से ओ एच, ये निकलेगा एच टू ओ। पहले लिख देते हैं, एक तो एन ए सी एल निकला और एक निकला H two O. Main product क्या आया C S three N H two, दो ही तो बचेंगे, सी एस थ्री एस तो दो बचेंगे ना, C S three N H two plus, ये बनेगा, ठीक है। तो हमारा C S three N H two देखो कहाँ है, C S three N H two, ये रहा प्राइमरी अमीन। क्या बना प्राइमरी एमीन। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन देखते हैं, चलो अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर नाइन। क्वेश्चन नंबर नाइन में कहा गया है।
कोई अभिकारक है उसका रिएक्शन अमोनिया के साथ कराया जिंक क्लोराइड की उपस्थिति में, तो हमें एनिलीन मिला और साथ में एच टू ओ निकला साइड प्रोडक्ट। इस अभिक्रिया में ए क्या है, यानी ये अभिकारक जो ए है ये क्या है? भाई चार ऑप्शन दे रखे हैं। ये अभिकारक जो अमोनिया के साथ रिएक्शन करेगा जिंक क्लोराइड की उपस्थिति में और एच टू ओ निकलेगा, तो इसका मतलब ये है कि ओ एच ये निकलना है, ओ एच ये निकलना है और यहाँ से निकलना है एच, ठीक है। तो इसका मतलब ऊपर बेंजीन रिंग के ऊपर क्या होना चाहिए, ओ एच होना चाहिए। यहाँ बेंजीन है, यहाँ नाइट्रोबेंजीन है, यहाँ बेंजोइक एसिड है, यहाँ बेंजीन रिंग के ऊपर ओ एच है, तो ये बेंजीन रिंग है। देखो इसका सही उत्तर ये है, देखते ही पता चल गया। बेंजीन रिंग, बेंजीन रिंग के ऊपर ओ एच है और इसका रिएक्शन अमोनिया के साथ कर रहे हैं हम। अमोनिया को हम ऐसे लिखते हैं, आपको पता होगा एच एन एच टू। जब रिएक्शन करोगे, उत्प्रेरक जिंक क्लोराइड की उपस्थिति में हम रिएक्शन करा रहे हैं, टेम्परेचर भी दे रखा है, क्या होगा, यहाँ से तो निकलेगा ओ एच और यहाँ से निकलेगा एच, ये निकल गया एच टू ओ और मेन प्रोडक्ट बेंजीन रिंग के ऊपर क्या आया, बेंजीन रिंग के ऊपर आ गया एन एच टू और मेन प्रोडक्ट निकल गया आपका एच टू ओ। देखो तो ए क्या है, बेंजीन रिंग के ऊपर ओ एच यानी फिनॉल, तो ऑप्शन डी हमारा सही है। कौन सा सही है, ऑप्शन डी फिनॉल। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन करते हैं, क्वेश्चन नंबर टेन, दसवां क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, दसवां क्वेश्चन। चलो दसवां क्वेश्चन देखो। दसवें क्वेश्चन में कहा है क्वथनांक का सही क्रम है, बहुत इंपॉर्टेंट है। कार्बोक्सिलिक एसिड का क्वथनांक सबसे ज़्यादा होता है, ध्यान रखना। यदि कार्बोक्सिलिक एसिड, अल्कोहल और प्राइमरी एमीन और एल्केन, आर बॉन्ड आर का मतलब क्या होता है, एल्केन, इनका कंपैरिजन करोगे ना तो बेटे हाइड्रोजन बॉन्ड तो यहाँ भी बनेगा, यहाँ भी बनेगा, कार्बोक्सिलिक एसिड में भी बनेगा, अल्कोहल में भी बनेगा, एमीन में भी बनेगा, पर इसमें हाइड्रोजन बॉन्ड नहीं बनता। इसमें बनता है क्या, वंडरवाल बॉन्ड इसमें लगता है, वंडरवाल बॉन्ड, ठीक है, जो बहुत कमज़ोर है, हाइड्रोजन बॉन्ड से तो कमज़ोर ही है, तो इसलिए इसका क्वथनांक तो सबसे कम होगा। पर सवाल ये खड़ा होता है कार्बोक्सिलिक एसिड और अल्कोहल और एमीन, इनमें सबसे ज़्यादा मजबूत हाइड्रोजन बॉन्ड बनता है कार्बोक्सिलिक एसिड में। इसका हाइड्रोजन बॉन्ड सबसे मजबूत है, इसलिए कार्बोक्सिलिक एसिड का क्वथनांक सबसे ज़्यादा होगा। अल्कोहल का हाइड्रोजन बॉन्ड इससे कमज़ोर है और इससे ज़्यादा मजबूत है, इसलिए अल्कोहल का इससे कम, और एमीन में भी हाइड्रोजन बॉन्ड अल्कोहल से भी कमज़ोर बनता है। तो सही सीक्वेंस ये है, ध्यान रखना आप।
इस सीक्वेंस को सब बच्चे ध्यान रखेंगे कि कार्बोक्सिलिक एसिड का यदि इनके सबके अणुभार बराबर हैं तब हम तुलना कर रहे हैं इनकी, ठीक है। समान अणुभार वाले कार्बोक्सिलिक एसिड का क्वथनांक सबसे ज़्यादा होता है क्योंकि इसमें बनने वाला हाइड्रोजन बॉन्ड सबसे मजबूत होता है। अल्कोहल का उससे कम, एमीन का उससे भी कम और एल्केन का सबसे ही कम, क्योंकि एल्केन में हाइड्रोजन बॉन्ड होता ही नहीं। चलो next question number, question number 11, ग्यारहवा क्वेश्चन। ग्यारहवें क्वेश्चन में कहा गया है गैसीय अवस्था में एमीन की क्षारकता का सही क्रम है। क्षारकता का मतलब यहाँ क्षारीय प्रबलता है, और ये बात आपको सिखा रखी है कि जो क्षारीय प्रबलता होती है एमीन की, मैं यहाँ लिख देता हूँ, जो एमीन की क्षारीय प्रबलता होती है ना, एमीन्स की क्षारीय प्रबलता यानी बेसिक स्ट्रेंथ, एमीन्स की क्षारीय प्रबलता अनुक्रमानुपाती होती है प्लस आई इफेक्ट के, यानी धनात्मक प्रेरणिक प्रभाव के। तो जितने ज़्यादा एल्काइल ग्रुप अटैच होंगे ना, उतना ही धनात्मक प्रेरणिक प्रभाव हमें देखने को मिलेगा और वो एमीन उतना ही ज़्यादा क्या होगा, क्षारीय होगा। ठीक है, देखो इसमें कितने एल्काइल ग्रुप हैं, तीन, तो सबसे ज़्यादा क्षारीय होती है टर्सरी एमीन। इसमें दो एल्काइल ग्रुप हैं तो धनात्मक प्रेरणिक प्रभाव द-, दिखाने वाले दो ही ग्रुप हैं। इसमें क्षारीय प्रबलता इसके मुकाबले कम होगी। और ये प्राइमरी अमीन है, इसमें एक ही एल्काइल ग्रुप है तो इसमें क्षारीय प्रबलता उससे भी कम होगी। और इसमें एक भी एल्काइल ग्रुप नहीं है तो क्षारीय प्रबलता सबसे कम किसमें होगी, एन एच थ्री में। अब सवाल ये खड़ा होता है कि सर क्यों, हमें ये तो पता चल गया उत्तर सी सही है, और ये भी पता चल गया कि एमीन की क्षारीय प्रबलता अनुक्रमानुपाती होती है प्लस आई इफेक्ट की मात्रा के। देखो टर्सरी एमीन की जब हम बात करते हैं ना, टर्सरी एमीन की, ये एक मिथाइल ग्रुप, एक मिथाइल ग्रुप ये है और एक मिथाइल ग्रुप ये है, और ये तीनों नाइट्रोजन एटम से जुड़े हुए हैं। सबको पता है नाइट्रोजन के पास एक लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन है। ये लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन यदि इसने किसी को दे दिया तो समझ जाओ हमारा जो एमीन है वो क्षारीय प्रकृति दिखा रहा है, क्योंकि आपको पता है कि इलेक्ट्रॉन के जोड़े, एकाकी इलेक्ट्रॉन युग्म को डोनेट करने का लक्षण ही लुईस क्षार का लक्षण होता है। तो ये इलेक्ट्रॉन पेयर किसी को भी देने को तैयार है, इसलिए हम कहते हैं कि यहाँ खासियत ये होती है टर्सरी अमीन में कि ये तीनों जो मिथाइल ग्रुप है ना, ये प्लस आई इफेक्ट दिखाते हैं, यानी इस बॉन्ड के दोनों इलेक्ट्रॉन नाइट्रोजन की तरफ, इसके भी नाइट्रोजन की तरफ, इसके भी नाइट्रोजन की तरफ।
जब तीनों bond pair of electron nitrogen की तरफ को सरक गए तो इसका मतलब यहाँ जो इलेक्ट्रॉन पेयर की उपलब्धता है वो बढ़ गई है। इलेक्ट्रॉन पेयर की जो अवेलेबिलिटी है, उपलब्धता है, वो बढ़ गई है। आसानी से किसी को इलेक्ट्रॉन का जोड़ा दे दिया जाएगा। इसलिए टर्सरी एमीन का जो बेसिक स्ट्रेंथ होता है वो ज़्यादा होता है, जबकि यहाँ हेल्प करने वाले सिर्फ दो ही मिथाइल ग्रुप हैं, दो, और यहाँ एक ही मिथाइल ग्रुप है हेल्प करने वाला। ठीक है, देखो C S three N H two को देखो, सी एस थ्री ग्रुप तो ये है और ये नाइट्रोजन एटम है, एक हाइड्रोजन इसके ऊपर यहाँ है, एक यहाँ है, और ये लोन पेयर है, ये देना किसी को यदि क्षारीय गुण दिखाना है तो। तो यहाँ हेल्प करने वाला तो एक ही है। हाइड्रोजन हेल्प करेगा पर उतनी नहीं करने का जितना मिथाइल ग्रुप करेगा। मिथाइल ग्रुप का प्लस आई इफेक्ट हाइड्रोजन के मुकाबले ज़्यादा होता है। वास्तविकता तो यह है कि हाइड्रोजन की तुलना में ही तो देखते हैं हम प्लस आई इफेक्ट, ठीक है, या माइनस आई इफेक्ट क्या दिखा रहा है कोई। और यहाँ देखो, यहाँ तो एक भी एल्काइल ग्रुप नहीं है, तो इसका मतलब plus I effect, plus I effect दिखाने वाला एक भी ग्रुप नहीं है, और प्लस आई इफेक्ट दिखाने वाला एक भी ग्रुप नहीं है, इसका मतलब इलेक्ट्रॉन दूसरों को देना, इलेक्ट्रॉन का जोड़ा बड़ा मुश्किल होगा, और इलेक्ट्रॉन का जोड़ा दूसरों को देना बड़ा मुश्किल होगा, इसका मतलब क्षारीय प्रकृति इसके अंदर कम होगी। और एमीन होता है क्षारीय, अमोनिया भी ध्यान रखना, अमोनिया भी क्षारीय ही होता है। तो ये सीक्वेंस ध्यान रखना है। और एक चीज़ का और ध्यान रखना है कि ये सिर्फ गैसीय अवस्था के लिए बात कर रहे हैं हम। यदि आपकी एमीन गैसीय अवस्था में है या गैसीय माध्यम में है तो एमीन की क्षारीय प्रबलता अनुक्रमानुपाती होती है प्लस आई इफेक्ट के, या फिर आप इसे ऐसे भी लिख सकते हो प्लस आई ग्रुप्स के। जितने ज़्यादा प्लस आई ग्रुप्स अटैच होंगे एमीन के ऊपर, समझो उतना बढ़िया प्लस आई इफेक्ट आपको देखने को मिलेगा, और बेसिक स्ट्रेंथ भी एमीन की उतनी ही ज़्यादा होगी। क्लियर बात? पर यदि एक बात बताऊं यहाँ, यदि यही सवाल यहाँ गैसीय अवस्था में लिखा हुआ ना आए, मान लो सवाल आ गया द्रव अवस्था में या विलयन अवस्था में आ गया, वैसे द्रव में आना चाहिए, या तो गैस में आएगा या द्रव में। तो द्रव में दिक्कत ये होती है कि ये जो टर्सरी एमीन है ना हमारा, इसमें स्टेरिक हिंड्रेंस बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। तीन एल्काइल ग्रुप हैं नाइट्रोजन के ऊपर, तीन एल्काइल ग्रुप हैं, ये तीन एल्काइल ग्रुप नाइट्रोजन के ऊपर हैं, एक तो ये सी एस थ्री जोड़ दिया और एक सी एस थ्री ये जोड़ दिया। अब मैं इन्हें खोल के बना रहा आपके सामने, और एक सी एस थ्री ये जोड़ दिया। अब ये तीनों मैंने जोड़ तो दिए एक ही तरफ, और यहाँ लोन पेयर दिखाना था मुझे, पर वास्तविकता में ऐसा होता नहीं है। ये तीनों जो हैं उनका बॉन्ड एंगल ऐसा नहीं होता जैसे दिखाया गया आपको।
ठीक है, बॉन्ड एंगल कुछ और होगा, ये सी एस थ्री ग्रुप घेर के रखेंगे इसे लोन पेयर को। तो जो भी कोई लोन पेयर लेने के लिए आएगा ना यहाँ, मान लो लोन पेयर लेने के लिए कोई भी आ रहा, ऐसा जैसे मान लो एच पॉजिटिव आ रहा है यहाँ, एच पॉजिटिव को एक इलेक्ट्रॉन के जोड़े की जरूरत है ना, पता है ना क्यों है जरूरत एच पॉजिटिव आयन को, तो उसे आते हुए दिक्कत होगी यदि माध्यम गैसीय ना हुआ, मतलब स्टेरिक हिंड्रेंस पैदा होगा यहाँ, त्रिविम विन्यासी बाधा। और जब त्रिविम विन्यासी बाधा पैदा होगी तो उसके कारण क्या होगा, जो भी इस लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन को लेना चाहेगा उसका इस तक पहुंचना थोड़ा मुश्किल होगा टर्सरी अमीन के केस में, और उसका इस तक पहुंचना मुश्किल होगा, इसका मतलब टर्सरी अमीन यदि द्रव माध्यम में हम बात करें तो द्रव माध्यम में क्या होगा, इसकी क्षारीय प्रबलता सबसे ज़्यादा नहीं होगी। क्यों नहीं होगी? क्योंकि स्टेरिक हिंड्रेंस ज़्यादा है। स्टेरिक हिंड्रेंस त्रिविम विन्यासी बाधा के ज़्यादा चलते यहाँ पहुंच जाएगी, यानी प्राइमरी अमीन के भी बाद में। ठीक है, ऐसा भी क्वेश्चन एग्जाम में आता है। देखो ये तो कर लोगे, गैसीय अवस्था में है, गैसीय अवस्था में यदि आपका क्वेश्चन है तो टर्सरी अमीन की क्षारीय प्रबलता सबसे ज़्यादा, फिर सेकेंडरी की, फिर प्राइमरी की, फिर अमोनिया की। अब यदि सवाल ऐसा आ जाए, देखना जरा, ये देखो सवाल, इस सवाल में बारहवें में कहा गया है जलीय विलयन में क्षारीय प्रबलता का सही क्रम बताओ। जलीय विलयन में तो आपको देखना है जलीय विलयन में क्षारीय प्रबलता सबसे ज़्यादा सेकेंडरी अमीन की होती है और उससे कम होती है प्राइमरी अमीन की, आर एन एच टू की। और फिर तीसरे नंबर पे टर्सरी अमीन क्यों पहुंचा आपको पता चल गया, स्टेरिक हिंड्रेंस के कारण, त्रिविम विन्यासी बाधा के कारण। और ये आपका क्या है, <laughs> ये है, इन्होंने जो ऑप्शन दिया वो दिया C six H five N H two. अब C six H five N H two को जब आप देखोगे ना तो इसमें भी दो बातें हैं। पहली बात तो यह है कि इसमें त्रिविम विन्यासी बाधा होगी इस रिंग के कारण। दूसरी बात यह है कि ये लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन घूम सकता है इस रिंग के अंदर। आपको पता है रिंग जो होता है ना, बेंजीन रिंग, उसके अंदर इलेक्ट्रॉन को अपने आप अपने अंदर समाये रखने की क्षमता होती है क्योंकि उसमें अनुनाद होता है ना। तो ये लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन क्या हो सकता है, यहाँ इसके अंदर घूम सकता है लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन, जिसकी वजह से क्या होगा, जिसकी वजह से इस इलेक्ट्रॉन पेयर की दूसरे परमाणुओं के लिए उपलब्धता घट जाएगी। इसलिए हमने कहा है कि जब बेंजीन रिंग के ऊपर एमीन ग्रुप है या एमिनो ग्रुप है, जिसे आप कहते हो एनिलीन, तो एनिलीन भी एक एमीन है, पर इसकी क्षारीय प्रबलता कम इसलिए है क्योंकि इसमें बेंजीन रिंग आ गई, और इसकी क्षारीय प्रबलता टर्सरी एमीन की तीसरे नंबर पर इसलिए आई क्योंकि टर्सरी एमीन में क्या होता है, त्रिविम विन्यासी बाधा। ये जलीय विलयन का सवाल है, ध्यान रखना। गैसीय अवस्था में ये यहाँ आ जाएगा।
ठीक है, चलो इन दोनों में से कोई सा भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में आ सकता है। क्वेश्चन नंबर थर्टीन देखो, तेरहवें क्वेश्चन में कहा गया है R N H two plus C S C L three plus K O H, alcoholic K O H, इस अभिक्रिया को क्या कहते हैं? याद होगा आपके, क्या कहते हैं इसे? कार्बाइल एमीन अभिक्रिया या आइसोसाइनाइड अभिक्रिया। देखो R N H two, R N H two, chloroform इसमें होता है कार्बाइल एमीन अभिक्रिया में, ठीक है। C H C L three, C H C L तीन है तो ऐसे बना दिया हमने तीन C L, C H C L three, ठीक है। और के ओ एच कितने लेने पड़ेंगे? तीन लेने पड़ेंगे, आपको पता है। के ओ एच कितने लेने पड़ेंगे? तीन। ये ले लिए तीन के ओ एच। ध्यान से समझना बिल्कुल हर एक चीज़ को, ठीक है। यहाँ से तो आपको पता क्या निकल गया, तीन के सी एल। चलो इसे लिख देते हैं, यहाँ निकले तीन K C L, potassium chloride plus H देखो कितने हैं, एक दो तीन चार पाँच छः, छः है ना, छः एच हैं, तो हम लिखेंगे थ्री एच टू और तीन ऑक्सीजन इस्तेमाल कर लेंगे, ये तीनों oxygen, this this and this. अब हमारे पास क्या बचा, एन बचा, आर एन और सी, तो मेन प्रोडक्ट आएगा R N C, alkyl isocyanide. इस रिएक्शन को आइसोसाइनाइड अभिक्रिया भी कहते हैं और कार्बाइल एमीन अभिक्रिया भी कहते हैं, ठीक है। मतलब एग्जाम में कई तरीके से सवाल पूछा जाता है कि कार्बाइल एमीन अभिक्रिया में कौन सा हेलो एल्केन इस्तेमाल होता है, तो ये होता है, देखो कार्बाइल एमीन अभिक्रिया में कौन सा बेस इस्तेमाल होता है, क्षार, अल्कोहलिक के ओ एच या अल्कोहलिक एन ए ओ एच भी आप यूज कर सकते हो। कौन सी एमीन इस्तेमाल होती है, प्राइमरी एमीन या सेकेंडरी एमीन भी। चलो देखो अभी एक बहुत बढ़िया क्वेश्चन आएगा, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, निम्न में से कौन सा यौगिक के ओ एच तथा प्राथमिक एमीन के साथ गर्म करने पर कार्बाइल एमीन परीक्षण देता है? भाई इन्होंने कहा के ओ एच दिया और प्राथमिक एमीन, ठीक है, तो R N H two alcoholic K O H और क्या चाहिए, chloroform C H C L three. Option A सही है फोर्टीन का। कार्बाइल एमीन अभिक्रिया या आइसोसाइनाइड अभिक्रिया है, इंपॉर्टेंट रिएक्शन है। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, फिफ्टीन में कहा इनमें से कौन N A N H, N A N O two और एच सी एल के साथ अभिक्रिया करके अल्कोहल देता है। अच्छा, अल्कोहल कौन देगा? अल्कोहल यही देगा प्राइमरी अमीन। पंद्रहवें का सी सही है। प्राइमरी एमीन ये है ना C S three N H two, देखो C H three N H two, ठीक है, ऐसे लिख देता हूँ। इसके ऊपर रिएक्शन होनी है एन ए एन ओ टू और एच सी एल की। N A N O two plus H C L. H C L ज़्यादा मात्रा में लेते हैं हम यहाँ। यहाँ क्या होता है, एच एन ओ टू बनता है, एच सी एल ज़्यादा मात्रा में पड़ा रहेगा H C L. H N O two को हम ऐसे लिखते हैं, ये एच एन ओ टू है ना, इसकी रिएक्शन ऐसे करनी चाहिए ओ एच एन ओ, सिखाई थी आपको। ये बॉन्ड टूट जाएंगे, यहाँ ओ एच, यहाँ एन और यहाँ ओ। क्या बना C S three O H, क्या बना एन टू एस। हम लिखेंगे एक तो बना C S three O H, बन गया ना एल्कोहल, एक बनी N two gas, nitrogen gas, और साथ में और क्या बना एच टू ओ। और अभी मैंने आपको बताया कि एन ए सी एल भी बनेगा इसमें साथ में, आप लिख सकते हो एन ए सी एल भी, कि एन ए सी एल भी बनेगा, और एन ए सी एल के साथ एच एन ओ टू भी बनेगा। एच एन ओ टू ने तो चलो रिएक्शन कर दी, पर एन ए सी एल के अलावा जो है आप यदि यहाँ लिखना चाहते हो ना एच एन ओ टू भी बनेगा तो आप लिख सकते हो ऐसे, ठीक है, लिख सकते हो कि एच एन ओ टू भी बनेगा। रिएक्शन करनी आनी चाहिए कि किस तरह हमने एच एन ओ टू का रिएक्शन करा। मतलब यहाँ जो है आप एच सी एल भी लिख सकते हो कि एच सी एल भी है बचा हुआ, क्यों? क्योंकि एच सी एल हम अधिक मात्रा में इस्तेमाल करते हैं इसे एच सी एल को। रिएक्शन आनी चाहिए ये करनी बिल्कुल। नेक्स्ट, अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, निम्न में से कौन सी एमीन नाइट्रस अम्ल के साथ क्रिया करके एन टू मुक्त नहीं करती है? भाई नाइट्रस अम्ल के साथ क्रिया करके नाइट्रोजन गैस मुक्त करने के लिए एक शर्त है कि जो एमीन का नाइट्रोजन परमाणु है उसके पास हाइड्रोजन परमाणु होना चाहिए। अब यदि आप प्राइमरी एमीन की बात करो आर एन एच टू की, तो इसके पास हाइड्रोजन एटम है तो ये तो रिएक्शन कर लेगी, ठीक है, नाइट्रस अम्ल के साथ एच एन ओ टू के साथ, और नाइट्रोजन गैस बना लेगी। यदि आप सेकेंडरी एमीन की बात करो तो सेकेंडरी एमीन के पास भी हाइड्रोजन है, तो ये भी एच एन ओ टू के साथ रिएक्शन करके नाइट्रोजन गैस मुक्त कर देगी। पर यदि आप टर्सरी एमीन की बात करते हो ना, तो टर्सरी एमीन के पास जो नाइट्रोजन परमाणु है, इस नाइट्रोजन परमाणु के साथ कोई हाइड्रोजन परमाणु नहीं होता है, और हाइड्रोजन परमाणु नहीं होता है तो ये एच एन ओ टू के साथ रिएक्शन करके नाइट्रोजन मुक्त नहीं करेगा। तो इसका सही उत्तर जो सोलवे का होगा tri methyl amine, tertiary amine, tri methyl amine इसे ही तो कहते हैं, C S three मिथाइल ग्रुप कितने हैं? तीन, ट्राई मिथाइल एमीन, ये होता है ट्राई मिथाइल एमीन। ये एक टर्सरी एमीन ही तो है, क्या है? टर्सरी एमीन, ठीक है। चलो नेक्स्ट, अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सेवनटीन। सत्रहवें क्वेश्चन में कहा गया है इथाइल एमीन पर एच एन ओ टू की क्रिया से बनता है ethyl amine, ethyl amine C two H five N H two, इसके ऊपर रिएक्शन करनी है एच एन ओ टू की। अब एच एन ओ टू का रिएक्शन मैंने आपको सिखा रखा है, एच एन ओ टू का रिएक्शन ऐसे करना चाहिए, एच एन ओ टू को ऐसे लिखना चाहिए ओ एच एन ओ, देखो H N O two O H N O क्या बना? C two H five O H, एक तो बना C two H five O H plus और क्या बना, ये कौन सी गैस निकली बीच में से, ये निकली नाइट्रोजन गैस, और साथ में और क्या बना, ये क्या बना एच टू ओ। देखो ये रिएक्शन दे रखी है क्या, ये रहा option C, C two H five O H दे रखा है सिर्फ main product C two H five O H. करें नेक्स्ट क्वेश्चन। चलो देखो ये बेटे सारे क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट, ये सारे क्वेश्चन बार बार पूछे जाते हैं एग्जाम में। इन्होंने कहा C two H five C O N H two के ऊपर बी आर टू और के ओ एच का रिएक्शन करना है, हाफमैन ब्रोमेमाइड अभिक्रिया। और आपको पता है हाफमैन ब्रोमेमाइड अभिक्रिया में बीच का सी ओ यहाँ से गायब हो जाता है, मेन प्रोडक्ट बनेगा आपका C six H five N H two यानी एनिलीन, ये बनेगा C six H five N H two. Aniline देखो है क्या, बस एनिलीन क्या इन्होंने फार्मूला ही दे दिया C six H five N H two, C है इसका सही उत्तर। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर नाइनटीन। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन में इन्होंने कहा है कि बेंजीन डाइजोनियम क्लोराइड का रिएक्शन एनिलीन के साथ कराने पर क्या प्राप्त होगा। Benzene diazonium chloride, benzene diazonium chloride N two C L को हम ऐसे लिख सकते हैं ऐसे, ठीक है, प्लस माइनस किसके साथ कराना है, एनिलीन के। एनिलीन को देखो मैं कैसे बना रहा हूँ, रिएक्शन तो आपको सारी सिखा रखी है ये। देखो एन एच टू, ये एनिलीन है, जब इनका रिएक्शन होगा ना तो यहाँ से तो निकलेगा H और यहाँ से Cl, HCl निकल जाएगा as a side product, main product आएगा, नीचे बना दूं मेन प्रोडक्ट, ये बेंजीन रिंग, ये नाइट्रोजन, ये डबल बॉन्ड नाइट्रोजन, और यहाँ भी जुड़ा हुआ है एक बेंजीन रिंग नए वाला, क्योंकि एच सी एल तो निकल गया, और यहाँ है एन एच टू। ये बनेगा मेन प्रोडक्ट। और इस मेन प्रोडक्ट को आप कह सकते हो para amino azobenzene, para amino azobenzene, ये है इसका नाम, पैरा एमिनो एजोबेंजीन। अब चेक कर लो कहाँ है, ये रहा B, option B, para amino azobenzene. तो सही उत्तर हमारा क्या है, ऑप्शन बी। तो इस तरीके से आपको ये क्वेश्चन सॉल्व करने हैं। इस चैप्टर में केवल 19 ही क्वेश्चन थे जो सुपर डुपर हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है। 19 में से कितने क्वेश्चन आपके सही हुए हैं यह आपको मुझे बताना है एज सून एज पॉसिबल, जितना जल्दी हो सके। और हम अगला लेक्चर एक दो दिन में लास्ट चैप्टर का यूनिट नंबर 10 का बहुत जल्दी लेकर आएँगे, ठीक है। बस मेहनत और ईमानदारी से पढ़ाई करते रहो and best of luck for your board exam. Thank you very much for watching this video. Okay, bye.